एजुकेशनल सेक्टर के अंदर जो सबसे बड़े नाम से जाने जाते हैं, यानी एजुकेशनल यूट्यूब चैनल जिनका सबसे प्रमुख है, जिनका नाम है खान सर। हाल ही में आप संदीप माहेश्वरी शो में गए, जिनके व्यू अब तक के सबसे ज्यादा व्यू हैं। आप जहां जाते हैं सनसनी बन जाते हैं, चाहे आप लल्लन टॉप पर जाएं, चाहे आप संदीप माहेश्वरी शो पर जाएं, आप कहीं भी जाएं आप, लेकिन टॉक ऑफ द टाउन नहीं, टॉक ऑफ द नेशन है और सब लोग आपसे प्यार करते हैं, इंक्लूडिंग मी। मुझे आपकी भाषण शैली बहुत पसंद है, आपकी विचारों की क्लैरिटी बहुत पसंद है और लोगों के लिए आप जो काम कर रहे हैं निश्चित ही वो जबरदस्त है। आपका लोगों के लिए उठकर खड़े होना, स्टैंड लेना सराहनीय है। अब जब हम सराहनीय की बात करते हैं तो इनके बारे में जो लोग शायद ही होगा जो नहीं जानते हो इनको, फिर भी मेरा दायित्व बनता है, क्योंकि अदरवाइज आपको यह लगेगा कि आपने इनके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं दी, इसलिए मैं थोड़ी जानकारी इनके बारे में भी शेयर करता हूं। खान जीएस रिसर्च सेंटर इनके 18.5 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, एजुकेशन सेक्टर में हाईएस्ट सब्सक्राइबर्स हैं। इनके भी बहुत सारे वीडियोस ऐसे हैं जिसमें मिलियंस में व्यू हैं, यानी इनका वीडियो आए और वो रातों रात ट्रेंडिंग पे ना चला जाए संभव ही नहीं है, ऐसा मुझे लगता है, और आप भी इस बात को मानते होंगे। अब इनका व्यापार का मॉडल क्या है? क्या ये यूट्यूब पर मिलने वाले एडवर्टाइजमेंट से ही पैसा कमाते हैं क्या? नहीं साहब, जब इन्हें भी मार्ट साहब 2.0 में डाला है किसी मैगजीन ने, उसने भी रिसर्च की है और ये खेल गए इसी चीज पर। क्या इनका अपना एक एप्लीकेशन चलता है, जिस एप्लीकेशन पर इनके कोर्सेज कीमतों में अगर आप देखते हैं पांच सौ रुपए, पांच सौ रुपए, दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए, चार सौ पचास रुपए, इस प्रकार के कोर्सेज यहां पर उपलब्ध हैं। अब आप पूछेंगे सर कहां लाख रुपए का कोर्स दिखा रहे थे, कहां आप पांच सौ रुपए का कोर्स दिखा रहे हैं। यह भी एडटेक का एक बिजनेस मॉडल है। आज आप जितने भी यूट्यूब पर बैठे हुए एडुकेटर्स को जानते हैं जो पांच सौ रुपए का कोर्स लेकर आ रहे हैं, सात सौ रुपए का कोर्स लेकर आ रहे हैं, हजार रुपए का कोर्स ला रहे हैं, उसके पीछे असली गणित नंबर गेम है। नंबर गेम से मतलब क्या है? अगर पांच सौ रुपए का एक कोर्स अगर दस लाख लोगों ने भी खरीदा तो दस की सात जीरो, इधर से दो जीरो, यहां से नौ जीरो होती हैं, यानी यह सीधा व्यापार करोड़ों में जाता है। आप और हमको लगता है कि यार मात्र पांच सौ रुपए ही तो है, आप और हमको लगता है कि यार इतना सा है, यार हमसे तो ये यही ले रहा है। बिल्कुल सही है, यही यूट्यूब का बिजनेस मॉडल है। जिन्होंने यूट्यूब को सही से समझा, इसीलिए ये मास्टर साहब 2.0 बने। एक और चीज मैं आपको बताता हूं, एल्फेनलीबे जो एक रुपए की चॉकलेट या एक रुपए की टॉफी सालों से देती आ रही है, वो आज करोड़ों में व्यापार करती है। बहुत सारी ऐसी टॉफी हैं, चॉकलेट्स हैं, इक्लेयर्स हैं जो एक दो रुपए की कीमत पर आती हैं, हजारों करोड़ में व्यापार करती हैं। हाजमोला जैसी गोलियां हैं जो आती एक दो रुपए की ही हैं, व्यापार हजारों करोड़ में करती हैं। कारण उन्हें मास पर खेलना होता है। यह भी एड टेक का एक मॉडल है, जहां विकास दिव्यकीर्ति सर का लाख रुपए का कोर्स है, लेकिन यूपीएससी की तैयारी करने वाले बच्चे मुट्ठी भर होते हैं। तैयारी करने वाले मुश्किल से दस हजार, बीस हजार, पचास हजार सिंसियर कैंडिडेट होते हैं जो किसी एक माध्यम के एक व्यक्ति से पढ़ना चाहते हैं। वहीं दूसरी ओर बहुत सारे एग्जाम, जैसे खान सर का जो मतलब असली फोर्टे है वो ग्रुप डी जैसे एग्जाम्स हैं, रेलवे जैसे एग्जाम्स हैं, जहां पर करोड़ों की संख्या में बच्चे फॉर्म भर रहे हैं। एक करोड़ सवा करोड़ के आसपास लोगों ने फॉर्म भरा, अगर उनमें से दस प्रतिशत लोगों ने भी, यानी दस लाख लोगों ने भी इनका पांच सौ रुपए का कोर्स परचेज किया तो कैलकुलेशन आपके कैलकुलेटर में नहीं आएंगी। यह भी एड टेक का एक बिजनेस मॉडल है।
बहुत सारी फिलेंथ्रोपिक काम करते हुए भी, दुनिया को बहुत सारा ज्ञान फ्री में देते हुए भी आप करोड़ों का व्यापार कर सकते हैं और लोगों ने किया है। मैं आरोप प्रत्यारोप नहीं लगा रहा हूं, मैं केवल यह बता रहा हूं कि सब तरफ व्यापार है। आज अगर हम ये कहते हैं ना कि यूट्यूब पर बहुत सारे एडुकेटर्स फ्री में इतना क्लास पढ़ा रहे हैं, नहीं साहब, वो फ्री में नहीं है। वो आपको ये बता रहे हैं कि बेटा मैंने फ्री में तुम्हें इतना पढ़ा दिया, अब यार मेरा भी घर चला दो यार, मेरे भी एस्पिरेशंस हैं, मैंने तुम्हें इतना फ्री में पढ़ा दिया, अब आ जाओ मैं पेड़ में ये चीज लेकर के आ रहा हूं। और वो मास्टर साहब अपनी क्लासेस चलाते हैं और मास्टर साहब वहां से आपसे पैसे ले लेते हैं और आपको भी लगता है। और वास्तविकता में देखिए, जिस तरफ मैं खड़ा हूं, अगर आप उस तरफ कभी खुद खड़े होंगे तो आपकी भी एस्पिरेशंस होंगी और आपको लगता है ठीक है ना यार, जब हमारे पढ़ने के लिए ये इतना सारा ज्ञान वर्थ के हिसाब से, ये बिल्कुल वैसी वाली बात हो गई कि जब जियो आया था तो जियो ने एक साल तक फ्री में इंटरनेट लोगों को बांटा, जिसके लिए लोग कभी कभी ढाई सौ ढाई सौ रुपए एक जीबी के देते थे, free of cost unlimited internet लोगों को मिला। बाद में जियो आया तो उसने महीने भर का प्लान ही डेढ़ सौ रुपए में दे दिया। आज आप मुझे उसी की बदौलत सुन पा रहे हैं। मतलब यह हुआ कि आप मास में जब खेलते हैं, जब एयरटेल पहले डेटा बेचा करता था तो ढाई सौ रुपए का एक जीबी बेचता था, लोग कम लोग होते थे जो डेटा अफोर्ड कर पाते थे, बहुत ही रईस होते थे जो 24 घंटे इंटरनेट ऑन रख पाते थे। और आज आप देख लीजिए, आपको याद ही नहीं होगा कि इंटरनेट बंद करने का ऑप्शन भी आपके मोबाइल में है। क्यों? क्योंकि आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिला। लेकिन जियो इसी पर खेल गया। 40 करोड़ के आसपास कस्टमर जो दो सौ रुपए का मिनिमम रिचार्ज पर मंथ करा रहे हैं, कंपनी देख लो कहां से कहां निकल गई। फाइव जी का सबसे बड़ा बिडर वही बन गया। मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप एक अवेयर सिटीजन हैं, आपके सामने जो भी कंट्रोवर्सीज आती हैं उन सबका बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि आप थर्ड एम्पायर हैं, आप असली जज हैं। आपको यह पता होना चाहिए कि आपके सामने जो जीत गया वो दुनिया बना गया, खुद की दुनिया बना गया। ठीक है, अपना प्यार बनाए रखें।